नमस्कार दोस्तों, मैं अजीत यादव, आप देख रहे हैं Nayi Drishti. आज हम जानेंगे क्यों होती है नसों में खून की रुकावट, blockage क्या है, इसका इलाज क्या है। लेकिन ये सब जानने से पहले अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इस लाल वाले बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें और इस घंटी को भी ज़रूर दबा दें, जिससे हम कोई भी नई वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आप देख पाएँ। तो आइए जान लेते हैं। मनुष्य की तेज रफ्तार से दौड़ती ज़िंदगी की जीवन शैली को खान पान की कुछ आदतों ने बहुत बिगाड़ दिया है। खान पान की वस्तुओं में मिलावट अधिक होने लगी है, जिससे हमारे शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ रही है, जिसके कारण मनुष्य को बहुत कम उम्र में अनेक बीमारियों का सामना करना पड़ रहा है। उन्हीं बीमारियों में से एक नसों की blockage संबंधित बीमारी भी है, जो आजकल यह बीमारी बहुत ज़्यादा फैल रही है। इस बीमारी में हमारे शरीर की नसों में रक्त का प्रवाह रुक जाता है, जिसके कारण नसों में ब्लड का संचार रुक जाता है और ऐसी स्थिति में लकवा, हार्ट अटैक तथा अन्य कई प्रकार की खतरनाक बीमारियां हो जाती हैं। आज हम आपको ऐसी तीन चीज़ों के बारे में बताएंगे जिनको रोज़ खाने से कभी भी नसों की blockage संबंधित परेशानी नहीं होगी। अगर हमारे शरीर में किसी भी प्रकार से खून नहीं बनता हो या फिर नसों में खून का संचार नहीं होता हो तो इस उपाय को करके आप पूरी तरह से ठीक हो सकते हो। अगर रोज़ सुबह नाश्ते में ओट्स का सेवन किया जाए तो नसों की blockage संबंधित परेशानी नहीं होगी, क्योंकि ओट्स में ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करते हैं। या फिर शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ गई है तो ऐसे में आपको कभी भी इस बीमारी का सामना करना पड़ सकता है। इस बीमारी से बचने के लिए रोज़ सुबह एक गिलास अनार के जूस का सेवन करने से बहुत ही लाभ होगा। अगर रोज़ भोजन में लहसुन का सेवन किया जाए तो भी इस गंभीर समस्या से बचा जा सकता है, क्योंकि लहसुन भी शरीर से कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करता है। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें और यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।